क्रिकेट से जुड़ी हर अपडेट के लिए हमारे आल इन वन यूटुब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बगल के नोटिफिकेशन बेल को जरूर दबाएं दोस्तों अगर आपको भी लगता है कि यूवरास सिंग को और क्रिकेट केलना चाहिए तो वीडियो को लाइक जरूर करें दोस्तों यूवरास सिंग की तूफ़ानी बल्ले बाजी भारत के हर बच्चे बच्चे को देखना पसंद है क्योंकि यूवरास सिंग भारती डीम के एक ऐसे लोग पर ये घिलाडी थे जिनको आजसा घर कोई याद करता है जिनकी बल्ले बाजी आजसा क्रिकेट इतिहास में सुने रेक्शन उसी लिके गई है जिनकी क्रिकेट रिकॉर्ड की अगर हम बात करें तो वो खूब सूरत है और बहतरीन भी है दोस्तों सिर्फ इंटरनेशनल क्रिकेट में ही यूवरास सिंग ने आई पिल में भी कई ऐसी पारियां खेली है जिसमें उन्होंने अपनी तूफ़ानी बल्ले बाज़ी का दम दिखाया है लेकिन आजम यूवरास सिंग एक इंटरनेशनल मुकाबले की बात करने वाले हैं जो कि 2008 में 14 नवंबर को राच्चकोड के मैदान पर खेला गया था जी हाँ दोस्तों ये एक ऐसा अनों का मुकाबला है जिसमें भार्दी टीम ने इतहा सर्च दिया था और यूवरास सिंग ने थाबित किया था कि जब तक भार्दी टीम के पास यूवरास सिंग है भार्दी टीम महा रिकॉर्ड्स बनाते जाएगी दोस्तों इस मुखाबले में पहले बले बाजी करने उद्री थी भार्डी टीम पहले बले बाजी करते वे गौतम गंबीर ने इस मुखाबले में 51 रनों की पारी खेली थी तो विरंदर सेवाग ने 85 रनों की पारी खेली और सुरेश रहना ने 73 रनों की पारी खेली ऐसे में उसके बाद बले बाजी करने आया नमबर चार पर भार्दी डिम के सिक्सर हींग युवराज सिंग दोस्थाप साभी को बताते हैं शिरुवादी दोनों उपनर ने तो अर्दिशे थे कि पारी खेली थी लेकिन युवराज सिंग ने आते ही उसी पारी को कंटीनियो करने का फैसला किया जी हाँ दोस्था जिस हिसाब से उपनरों ने शिरुवात दिलाई थी वैसी ही फॉराज सिंग आते ही अपनी तूपानी बले बाजी से युवराज सिंग का आगराम अंदास है कि वो आती ही मैदान पर चौकों और चौकों की बारिश करते हैं ये बात तो आप सबी को बताई है कि युवराज सिंग ज्यादा गेंदे नहीं केलते हैं और पूरे मैच बदलने का रुख रखते हैं जी हां दोस्तों उनकी बल्ले बाजी में इतना अदम होता है कि वो तूफ़ानी बल्ले बाजी करते हैं देखते यवरास सिंग ने धाकर बले बाजी की इंगलेंड के सब गेंदबासों को पानी पिलाने लगए यवरास सिंग भारती टीम के पास एक ऐसा बले बास आ गया था जो भारती टीम को मुष्किल से निकाल सकता था या फिर हम कह सकते है 99% हरा मुखाबला युवराज सिंग ने बदल दिया युवराज सिंग के ऐसी तूफ़ानी बले बाजी देख इंगलेंड के साभी की लाड़ी है रहान हो गया और ये दोर आ गया कि युवराज सिंग इसी शौट के साथ तूफ़ानी दिर्ग से चौका लगा कर अपने शाथ तक पर पहुँच गया जी हाँ दोस्तों मातर 64 गेंडों में युवराज सिंग ने अपना तूफ़ानी शतक पूरा किया ये एक O LAN मकाबला था ना ही एक T20 मकाबला था जी हाँ दोस्तों सबी लोग यही सोत रहते है कि T20 की तरह युवराज सिंग ने Oordin मकाबले में बल्ले बाज्य की जी हाँ दोस्तों युवराज सिंग ने एक कारनामा किया था मादर 64 गेंदों का सामना करते वे 100 रनों का शतक लगा दिया था ऐसे में युवराज सिंग की अब नज़रें थी कि भार्दी टीम को एक बड़े टोटल तक पहुँचाए क्योंकि भार्दी टीम लगबख साड़े 300 के खरीब आच चुकी थी तो 46 ओर हो चुके थे ऐसे में युवराज सिंग और भी तूफ़ानी बले बाजी कर रहे थे पर ऐसा लग रहा था कि युवराज सिंग आज माहा रिकॉर्ड बना देंगे दोसे युवराज सिंग ने इस मुकाबले में धाकड पारी के लिए शतक की लेकिन वो अंत तक ना बाग गए क्योंकि ओवर भार्दी टीम के पास 50 खतम हो चुके थे जी हाँ दोस्तों भार्दी टीम के पास ज्यादा ओवर बागए नहीं थे जब युवराज सिंग बल्ले बाजी करने आये थे तैसे में अगर युवराज सिंग के अगर हम इस मुकाबले में पारी की बात करें तो युवराज सिंग ने इस मुकाबले में 138 रनों की धाकड पारी के लिए थी तिर्फ और सिर्फ 78 गेंगों में जिसमें से उन्होंने 6 तूवानी च्छके वह 14 तूवानी चौगे जड़े थे युवराज सिंग के स्पारी की बतल भारदी टीम ने 327 रन लगा दियते 5 वीड़ के लुकसान पर जो उस वक्त इंग्लैंड के सामने सबसे हाइस टोटल था किसी बीट टीम के लिए ऐसे में युवराज सिंग और भारदी टीम ने ये महारी कौर बनाया था तिर्फ यही नहीं इंग्लैंड को भारदी टीम ने मातलु 239 रन पर ओल आउट कर दिया था और भारदी टीम ने मुकाबला 158 रनों से डिता था जो जी हाँ दोसों 158 रनों की शांदार जीदी वराज सिंग की तरफ से भारदी टीम को मिली दोसों आपको ये वराज सिंग की ये पारी कैसे लेगे हमें कमड़ी में बार जोरू पताते वे जाएं परिगे वीडियो से यह तक दिल से लाइक करें और सीक्रेट के होगे माचा सब्सक्राइब करें